देखो नेम अब दे चैप्टर इस दूजी सॉप्रिगोनोमेक्री मिन्स अप्लिकेशन सॉप्रिगोनोमेक्री की जरूरत कहां पर होती है तो कोई भी हाइड पर रही हुई चीज है तो उसकी हाइड फाइंड करने चाहिए यह ओन डल ग्राउंड डिस्टन स्वॉफड करुदें इसलिए उसको हम हाई-टेन डिस्टन्स भी बूलते है इस रंदी पांड दिस्टन्स भी बूल सकते हैं सबसे पहंले इसकी थोड़िक टर्मिनोलोजी हम समते तो चलाएर टर्मिनोलोजी समझो स्पूज यह हैं ग्राउड लेवर। हो अब यहां पर हो एक बील्डिंग्रेंग मील्डिंग को आप देखते हूं तो आप पहले में सिधा देखें ग्राउड लेवर पर जब भी यह अप्रेंगे उसले को अधेर वह क्या गहें लिए अब मैं सिधा देख रहा हूं वहां से उपपर की चीद देखने के लिए मैं मेरा सर उपपर को तक ले जाओंगा तो यह जितना भी एंगल बनेगा इसको कहेंगे एंगल अब एलिवेशन ओके और यह जो रे है जिस रे के इसाब से हम यह चीज देखेंगे इसको बोलेंगे रे आप वीजा इसको क्या बोलेंगे रे आप वीजा ओके इसे ही यह ग्राउंड है कोई चीज उपड़ है सब्सक्राइब और निचे वाली चीज देख रहे हो तो आपका हॉरी जोंटर रही यहां पर हो गया यह आपके लिए हॉरी जोंटर रहे हो सबसे पहले आप सिधा देखोगे सिधे से जितना आप निचे देखोगे वो बना एंगल ओफ डिप्रेशन मिन्स नीचे से उपर देखते हो तो एंगल ओफ एलिविशन उपर से नीचे देखते हो तो एंगल ओफ डिप्रेशन यह है रे ओफ वीजर अब सही में देखो ना यह राइट एंगल बन गया यहां पर यह राइट एंगल बन गया सपोज आपके पास एक एंगल हो और तीन साइड में से किसी भी एक साइड हो तो आप अनदर साइड कर सकेंगे दूसरी कोई भी साइड आप लोग कर पाओ तो बस यहीं है तो आपने चैप्टर नंबर एक में मैथर नंबर 5 में वही समझा था एक एंगल एक साइड की वेल्यू है तो दूसरी वेल्यू फाइंड करो तो यह पूरा चैप्टर नंबर 9 संट तो सबसे पहले हमें फिगर बनाने और फिगर के हिसाब से हमें काम करना है अब अब एंगल ओवब इंप्रेशन हुआ है यहां पर आप सोछोगे कि ट्राइंगल में तो कोई एंगल धिया ही नहीं तो क्या करेंगे तो देखो यह दू लाइन पेरेलल हो इसलिए यह और कोई भी एक साइड होगी देन यू कन फाइंड अनदर साइड ओके चैप्टर नम्बर नाइन एक्जाम्पल वन अचला तामें बद्धात अमारी टेक्सबुक मा रीड करो और यहां मोक्ष लेड कर से मोक्ष वाच तावर स्टेंड वर्टिकली अनुर्ड नुर्ड नुर पर निए तावर यांद फू जो है कि में तुप जटावर से तावर के मिचे निद्धार के बाक से 17 निड्ड दूर है अन्याल है यहां से तावर का एंगल अगल आप एलिवेशन अगल आप आप टावर आवर इस और पो आपके आपके शी अनुर्द दूर है यहां से टावर का एंगल ऑफ एलिवेशान शिस्टी है है पाइंट दे हाइट ऑफ टाव हो गया है वेरी सिम्पल सा सबसे पहले है नहीं देख अब इसमें मार्किंग कैसे होता है वो समझ आपकी फिगर सही है परकेंट खेंग अधा मर्क शिर भाएं उसके बाग इस फिगर का एक्स्प्लेनेशन लिखते है मैंस ऐसे इली ही थी क्वल्टों है आप ड़रह को म सकश्चार बिस्टन से अब आफ और प्सप्रुंट्य। तो चलाओ, तो चलाओ, यह लिखो के दूसरा था मार, अगर इसमें से कहीं पर कमी होगी, तो मार्ट स्टाट हो जाए, यह करना ही है, अब, इन, ट्राइंगल एबी सी, ट्राइंगल एबी सी में, अब क्या करना है, यह सोचो, जो एंगल दिया हुआ है, उसी एंगल को एश्यूम करके, दो साइड ऐ कैसी सेलेक्ट करनी है, जिसमें से एक साइड की वैल्यू, आपको दी हुई हो, और दूसरी साइड था मैंड करना है, ब्रावर, था मैं क्या करना है है, हमें एवी, तो एभी इसके लिए क्या है, ऑपाजिक साइड, वैल्यू है, बीसी की, भी शी ए अट्यसेटैंग तो अपोजिक साइड अपोन अपोजिक करें तो क्या प्रोब्लम नहीं है जहां पर आता है तो उसका उठ्या आई सकता है तो क्या आता हो तो क्वाट की जरूरत नहीं है साइन आता हो तो सक्की जरूरत नहीं है फिर भी आपने क्वाट लेके किया तो आक्सर तो स्यम ही आएगा कोई फ़र्ण नहीं है बनाबर चलो 1060 is equal to opposite side direct value a b upon adjacent side b c चलो 1060 की value root 3 is equal to a b b c की value 50 15 यह multiply हो जाएगा 15 root 3 is equal to a b आंसर आ गया है तो हाइट आप दे टावर इस 15 root 3 मिटर फिनिश दूसरी एक पात समझों यहां तो आम ने यहीं आंसर लिख दिया है बड़ कहीं बार टेक्षबुक में यह समके पीछे ऐसा दिया हुआ है ब्रैकेट में की रूट 3 की value रखो अगर आपको रखनी है तो जब भी किसी भी नंबर के साथ मंटिप्लाई बाई रूट 3 हो तो रूट 3 के बतले 1.73 मंटिप्लाई करना है ओके एंड डिवाइड बाई रूट 3 हो तो डिवीजन में 1.73 रूट 3 की value होती है 1.73 अगर डिवीजन में रूट 3 हो तो 0.58 से आप मंटिप्लाई कर सकते हैं मिन्स वन अपॉन रूट 3 आणसर आएगा 0.58 तो डाइरेकt 0.58 से मंटिप्लाई करो यह दो value याद रख लेना जाओ अगर कहा है तब करना है नहीं कर दो भी करो तो भी से इसे रखो और थोड़ी सी एरर भी हो सकती है पाचाओ मुख्स तारज बाचाओ नोज आला है चलो चलो एन इलेक्ट्रिश्यन हैस्टू रिपेर एलेक्ट्रिक वोट उन देपोल और फाइद फाइद देखो इस ब्राउंड वाला है यह पोल की हाई है फाइव मीटर ओके इलेक्ट्रिश्यन को फाइव मीटर फाइट वाले पोल पर फोल्ट हुआ है वो रिपेर करना है शी निज्ट्रिश्यन गल्ड याद रखना याई कंफूजन मत रखना कि सब्सक्राइब यहां देखा है यहां देखना है शी निंद्स टू रीच एप पॉइंट 1.3 मिटर बिलो दटाप अप देख फोल तू अंडरेक्ट्रेट वह रिपेर वाल रिपेर करने के लिए पोल के टॉप से बंपुईंट 3 मिटर नीच्छे आके रिपेर करना है तो भी चलता वाट आपको समझे गुमा के दिया है दूसरा कुछ नहीं है इसमें यहां पे वह एक लेडर रहती है तो लेडर की लेडर की लेड़ क्या होगी आपको समझे लेडर की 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 कि लेंड कितनी है यह दोनों में फाइंड करना है कि अग्याइब अग्याइब आप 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 कि बाड़ा को ब्या मिनिक वेट करो हमारे चालू लेट लेट अग्याइब अग्याइब आप अग्याइब अग्याइब चलो फिर से एक बाग, A C is equal to height of the pole, 5 meter, A B is equal to 1.3, A dash B dash C, so 5 may say 1.3 minus 3.7 meter, okay, angle B D C is equal to 60 and angle C is equal to 90. B D is equal to length of the ladder, okay, and C D is equal to distance between given foot of ladder and pole, okay, देखो इसमें explanation थोड़ा ज्यादा हो, तो पूरा explanation लिखना है, चलो उतकर कहता है, सबसे प्रेलम सीडी फाइंड करें, और question में साथ में लिखा भी है, इसको राशना ब्रकेट में, की root tree की value 1.73 आपको रखनी है, बराबर, तो CD फाइंड करने के लिए आप सोचो, इस एंगल को लेकिए, यह opposite side, यह adjacent side, so, in triangle BCD, okay, 10, 60 is equal to, opposite side BC, adjacent side CD, 1060 की value हुई, root 3, root 3, BC, 3.7 upon CD, root 3 यहाँ देख लो, CD यहाँ पर आजाएगा, root 3 यहाँ पर आजाएगा, so, CD is equal to 3.7 upon root 3, अब देखो बच्चो, नीचे root 3 है, तो मैंने बुला दा, 0.51 से multiply करना है, यह करके दिखाता हूँ, 3.7 into 0.58, इसका 0, अब देखो, यहाँ पॉइंट के पीछे एक डीजिक है, यहाँ पॉइंट के पीछे पीछे जो डीजिक है, total 3 डीजिक हुए, तो 3 डीजिक की आगे मैं पॉइंट रखेंगा, so, CD की value हुई, 2.146, पॉइंट के पीछे आप 2 डीजिक रखना चाहा होता, कई लोग ऐसा भी करते, यह 6 है, 5 से ज्यादा है, इसलिए यहाँ एक डीजिक बढ़ा दी है, यहाँ 5 भी रख देते हैं, यानि इतनी एरर चलेगी, इतनी एरर चलेगी, okay, so, CD की value क्या मिली, 2.14 meter, बरावर, चल सो, अब, BC find करना है, यह एंगल की साब से यह opposite side, यह hypotenuse, opposite side upon hypotenuse means sin, sin 60 is equal to BC upon BD, sin 60 की value है, root 3 by 2, BC 3.7 upon BD, BD यहाँ पर, 2 यहाँ पर, so, BD is equal to 2 into 3.7 upon root 3, 3.7 upon root 3, यह लिया, multiply by 2 ही है, तो वह ही कर दो, BD is equal to 4.28 meter, okay, राश्मलिक देना है, distance between foot of the ladder and foot of the pole is 2.14 meter, and length of the ladder is 4.28 meter, यह हमारा sum यहाँ पर complete हो लिया, अज़र्वरिजाब को multiply करके आगे करना है, अच्छी तरह से. अप्दित दोत मैं, कर दो with the best covenant of safety 3.50 meter, कौल मैं तरह से. मैं तुदी तरह से. और हमार, आब दिन are